हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मेरा नाम है संदीप और आप सभी का वेलकम है नथिंग इम्पॉसिबल के यूट्यूब चैनल पर। आशा करता हूं कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। और आज के इस वीडियो में हम लोग 27 दिसंबर 2021 के जो महत्वपूर्ण करंट अफेयर हैं उनको कवर करने का प्रयास करेंगे। और ये करंट अफेयर जो है आपके ऑल exam important है, चाहे आप एसएससी की तैयारी कर रहे हैं, आरआरबी की तैयारी कर रहे हैं, इवन etc किसी भी एग्ज़ाम की आप तैयारी कर रहे हैं, आपको करंट अफेयर के वीडियो से आपके एग्ज़ाम के ये जो चार से पाँच क्वेश्चन बनते हैं आपके एग्ज़ाम में, ये बहुत ही आसानी के साथ कवर हो जाएंगे। इसके साथ ही साथ मैं वीडियो आपको कंप्लीट तो कराता हूँ, इसके साथ ही साथ इस वीडियो की पीडीएफ भी आपको प्रोवाइड करता हूँ ताकि उसको एक बार रिवाइज कर लेंगे तो सारे करंट अफेयर आपके यहाँ पर कवर हो जाएंगे। इसके साथ ही साथ मैं आपको सजेशन भी देता हूँ कि आप डेली बेसिस पे बस 10 से 5 मिनट निकाल कर आप न्यूज़ पेपर्स पढ़ा करें। न्यूज़ पेपर में मैं बता देता हूँ आपको, फ्रंट पेज आप पढ़ सकते हैं, फ्रंट पेज के बाद देश विदेश की जो इन्फॉर्मेशन होती है उसे आप पढ़ सकते हैं। तो आपके बीच के जो लोकल्स जो इन्फॉर्मेशन होती है उससे क्वेश्चन कोई नहीं बनता है, तो आप जो है फ्रंट पेज पढ़ें और लास्ट में जो देश विदेश का होता है उसे आप पढ़ सकते हैं। और प्रदेश का जो प्रदेश का जो होता है सेक्शन उसे भी आप पढ़ा करें, वहाँ से आपके करंट अफेयर बन जाते हैं। तो इस तरीके से आप जब पाँच से दस, दस मिनट जब लगाते हैं तो उससे आपके एग्जाम में जो है ये चार से पाँच पाँच क्वेश्चन कवर हो जाते हैं। और ये नहीं कर पाते हैं तो मैं इसीलिए डेली बेसिस पे आपको करंट अफेयर प्रोवाइड करता हूं ताकि यहां से भी आपके ये चार से पाँच क्वेश्चन बन जाएंगे। और आप सभी को पता है कि एक एक नंबर से बच्चे कट ऑफ से बाहर हो जाते हैं, तो ये चार से पाँच क्वेश्चन बस डेली के दस से बीस मिनट लगा के आप यहाँ पर कवर कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड वीडियो को स्टार्ट करते हैं और करंट अफेयर के पहले क्वेश्चन को यहाँ पर देखते हैं। देखिए यहाँ पर सबसे पहले करंट अफेयर में पूछा जा रहा है कि निम्न में से किस स्पेस एजेंसी ने अपने नए जेम्स वेब टेलीस्कोप को सफलतापूर्वक लॉन्च किया है। इन चारों विकल्पों में से बताना है। तो देखिए किसी भी क्वेश्चन का अगर आपको आंसर पता है तो आप जवाब दे सकते हैं, नहीं भी पता है तो भी मैं यहाँ पर जवाब बताता हूँ। इसके साथ ही साथ क्वेश्चन के जो इंपॉर्टेंट डिटेल्स है उसे भी बताने का प्रयास करता हूँ। देखिए यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, नासा ने। तो यहाँ पर किस स्पेस एजेंसी ने अपने नए जेम्स वेब टेलीस्कोप को सफलतापूर्वक लॉन्च किया है? तो नासा ने, ये आपको याद रखना है। नासा को इंग्लिश में शॉर्ट में इस प्रकार से लिखा जाता है। और यहाँ पर एन का मतलब होता है आपका नेशनल, और यहाँ पर ए का मतलब होता है एरोनॉटिक्स, यहाँ पर एंड आपका स्पेस होता है, और यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेशन होता है। यानी कि फुल फॉर्म इसका पूरा हो जाएगा आपका national aeronautics and space administration, NASA का फुल फॉर्म होता है। इसे भी आपको याद रखना है क्योंकि ये महत्वपूर्ण ऑर्गेनाइजेशन है, तो यहाँ से इस तरीके से भी क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाएगा। अब इस क्वेश्चन के जो इंपॉर्टेंट डिटेल्स है उसे भी जानते हैं।
देखिए यहाँ पर सबसे पहले पॉइंट में मैंने आपको क्या बताया कि अमेरिका की स्पेस एजेंसी नासा ने हाल ही में यूरोपीय यूरोपीय स्पेस एजेंसी के सहयोग से अपने नए जेम्स वेब टेलीस्कोप को सफलतापूर्वक लॉन्च किया है। तो ये आपके आगामी एग्जाम में ये क्वेश्चन आपके ट्रेंड करेंगे, आरआरबी में भी अगर एग्जाम जो आपके ग्रुप डी के होने वाले उनमें भी पूछे जाएंगे। तो इसको आपको अच्छे से याद करना है कि ये जो आपका जेम्स वेब टेलीस्कोप जो सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया वो किसके द्वारा से, नासा के द्वारा जो है यहाँ पर लॉन्च किया गया। ये अमेरिका की जो है एक national aeronautics and space administration कह लीजिए ऑर्गेनाइजेशन है, तो इसे आपको याद रखना है। और ये टेलीस्कोप का यहाँ पर मैं आप देख सकते हैं कि पिक्चर भी मैंने लगाया, इसे आप अच्छे से इमेज भी अपने दिमाग में बैठा सकते हैं। देखिए नेक्स्ट पॉइंट में मैंने बताया कि नासा के विश्व के सबसे बड़े टेलीस्कोप से ब्रह्मांड के उत्पत्ति के रहस्यों से पर्दा उठ सकेगा। तो बेसिकली इस टेलीस्कोप का उद्देश्य अगर हम जान लें तो इसमें यही बताया गया कि विश्व के सबसे बड़े टेलीस्कोप से ब्रह्मांड की उत्पत्ति यानी ब्रह्मांड की उत्पत्ति कैसे हुई है उसके रहस्यों से जो है पर्दा उठ सकेगा इस टेलीस्कोप के माध्यम से, ये आपको याद रखना है। और नेक्स्ट पॉइंट में मैंने बताया कि यह टेलीस्कोप हबल टेलीस्कोप की जगह लेगा जिसने 30 साल से अधिक तक विज्ञानियों को अंतरिक्ष की तस्वीर और अंदरूनी जानकारी उपलब्ध कराई। यानी कि इससे पहले जो टेलीस्कोप काम कर रहा था, जो कि स्पेस का ऑब्जर्वेशन कर रहा था, उससे संबंधित जो भी इंफॉर्मेशन थी वो वैज्ञानिकों जो वैज्ञानिक हैं उन तक पहुंचाता था, वो जो है आपका हबल टेलीस्कोप था। और इसके बाद से ये आपका जो न्यू टेलीस्कोप आपका है जिसका नाम है आपका जेम्स वेब टेलीस्कोप, इसको सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया। अब ये काम करेगा और बेहतर इन्फॉर्मेशन जो है वैज्ञानिकों तक यहाँ पर जो है पहुंचाने का काम करे, तो ये भी आपको याद रखना है। तो आशा करता हूँ डिटेल्स आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। आइए अगला करंट अफेयर यहाँ पर हम देखते हैं। देखिए यहाँ पर अगले करंट अफेयर में पूछा जा रहा है कि निम्न में से किस मंत्रालय ने हाल ही में दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल्या योजना के तहत देश भर में रोजगार मेलों का आयोजन किया है। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा जो है यहाँ पर दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल्या योजना के तहत जो है पूरे देश भर में रोजगार मेलों का आयोजन किया गया। और इस रोजगार मेलों का आयोजन का मेन उद्देश्य है कि जो अनएम्प्लॉयड लोग हैं यानी कि जो बेरोजगार लोग हैं उनको रोजगार मुहैया कराना, ये आपको याद रखना है। किसने किया? ग्रामीण विकास मंत्रालय ने। अब इस क्वेश्चन के जो इंपॉर्टेंट डिटेल्स है उसे भी जानते हैं। देखिए यहाँ पर सबसे पहले पॉइंट में मैंने बताया कि ग्रामीण विकास मंत्रालय ने हाल ही में दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल्या योजना के तहत देश भर में रोजगार मेले का आयोजन किया। इसके साथ ही साथ देश में लगभग 278 से अधिक संगठनों की भागीदारी के साथ जो है देश भर में करीब दो सौ पचासी मेलों का आयोजन किया गया। तो यहाँ पर बेसिकली ये इंपॉर्टेंट है आपका 278 संगठनों, इन्हीं के द्वारा जो है इस मेले में जाकर जो है लोगों को जो है रोजगार मुहैया कराया जाएगा। और बेसिकली अगर बात किया जाए तो पूरे देश के अंदर जो है दो सौ पचासी मेलों का आयोजन किया गया था। इसे आपको याद रखना है किसके द्वारा, ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा। तो आशा करता हूँ डिटेल्स आपको क्लियर हो गया और इमेज से भी आप याद कर सकते हैं। यहाँ पर मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जो है एक मंत्रालय है, इसे भी याद रखना है। आइए अब अगले करंट अफेयर को हम यहाँ पर देखते हैं। देखिए यहाँ पर अगले करंट अफेयर में पूछा जा रहा है कि इनमें से किस मंत्रालय के अंतर्गत आने वाले राष्ट्रीय पुस्तक न्यास ने पीएम युवा मेंटरशिप योजना के तहत 75 यानी 75 चयनित लेखकों, लेखकों की जो है घोषणा की है। यहाँ पर आपको बताना है किस मंत्रालय ने, तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, शिक्षा मंत्रालय ने जो है यहाँ पर या इसके अंतर्गत राष्ट्रीय पुस्तक न्यास ने जो है पीएम युवा मेंटरशिप योजना के तहत 75 चयनित लेखकों की घोषणा की है, ये आपको याद रखना है। तो अब आइए इस क्वेश्चन से जुड़े जो इंपॉर्टेंट डिटेल्स है उसे भी जान लेते हैं। देखिए यहाँ पर सबसे पहले पॉइंट में मैंने बताया कि शिक्षा मंत्रालय के अंतर्गत आने वाले राष्ट्रीय पुस्तक न्यास ने हाल ही में पीएम युवा मेंटरशिप योजना के तहत 75 या 75 चयनित लेखकों की घोषणा की है और इस योजना के तहत भारत का राष्ट्रीय आंदोलन विषय पर आयोजित अखिल भारतीय प्रतियोगिता के माध्यम से 30 वर्ष से कम आयु के युवा लेखकों को चुना गया है और लेखकों की संख्या कितनी है, 75, ये आपको याद रखना है। तो आशा करता हूँ डिटेल्स आपको क्लियर हुए होंगे। आइए अगला करंट अफेयर यहाँ पर देखते हैं। देखिए यहाँ पर अगले करंट अफेयर में पूछा जा रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में किस वर्ष से 18 वर्ष के बच्चों को कोरोना का टीका लगाने की घोषणा की है यहाँ पर, तो इसका भी आपका राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका 15 वर्ष, यानी कि 15 से 18 वर्ष के जो बालक हैं या जो बच्चे हैं उनको कोरोना का टीका लगाने की घोषणा की है। इससे पहले आप सभी को पता है कि 45 वालों को भी लग रहा था और 18 प्लस वाले जो भी लोग थे उनको भी टीका लग रहा था, लेकिन अब यहाँ पर एज ग्रुप की बात की जाए तो 15 से 18 के बीच में जो बच्चे हैं उनको भी टीका लगेगा। यह घोषणा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने की है, ये आपको याद रखना। अब इस क्वेश्चन की जो इंपॉर्टेंट डिटेल्स है उसे भी जानते हैं। देखिए यहाँ पर सबसे पहले पॉइंट में मैंने बताया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में 15 वर्ष से 18 वर्ष के बच्चों को कोरोना का टीका लगाने की घोषणा की है। इसके साथ ही साथ जो है स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं को एक बूस्टर डोज भी लगाई जाएगी और यह कार्य 10 जनवरी से शुरू होगा, जबकि डॉक्टर की सलाह के मुताबिक 60 वर्ष से अधिक आयु के लोगों को टीका लगाया जाएगा जो किसी बीमारी से पीड़ित है। यानी कि 15 से 18 वर्ष के बच्चों को तो लगाया ही जाएगा कोरोना का टीका। इसके साथ ही साथ जो स्वास्थ्य कार्यकर्ता हैं जो जाकर जो है ग्रामीण क्षेत्रों में जो है अपने जो भी वहाँ पर स्टेशन या हब बन रहा है जहाँ से टीका लगाया जा रहा है, तो उनको बूस्टर डोज दिया जाएगा। बूस्टर का मतलब और उनको सेफ बनाया जाएगा क्योंकि वो लोगों के बीच में जाकर काम कर रहे हैं, उनको टीका लगा रहे हैं। और जैसे कि आप सभी को पता है कि ओमिक्रॉन के बढ़ने के वजह से जो है और भी ज़्यादा एहतियात बरता जा रहा है गवर्नमेंट की तरफ से, लेकिन चुनावी माहौल चल रहा है, आप देख सकते हैं तमाम पार्टियों के द्वारा रैलियाँ हो रही हैं, वहाँ पर किसी भी प्रकार का प्रिकॉशन और एहतियात नहीं बरता जा रहा है, तो वो लोगों की लापरवाही है, तो उसको ज़रूर ध्यान में रखें।
और यहाँ पर नीचे जो मैंने आपको डिटेल्स बताया, जैसे कि 60 वर्ष से अधिक के आयु के लोगों को भी यहाँ पर टीका लगाया जाएगा जो कि किसी बीमारी से पीड़ित है, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो आशा करता हूँ डिटेल्स आपको क्लियर हो गए होंगे। आइए अगला करंट अफेयर देखते हैं। देखिए यहाँ पर अगले करंट अफेयर में पूछा जा रहा है कि हाल ही में भारत का पहला इंटेलिजेंट ट्रांसपोर्ट सिस्टम किसने लॉन्च किया यहाँ पर, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका option number C, Nitin Gadkari ने जो है अभी जो है भारत का पहला इंटेलिजेंट ट्रांसपोर्ट सिस्टम जो है लॉन्च किया है, ये आपको याद रखना है। अब इस क्वेश्चन की जो इंपॉर्टेंट डिटेल्स है उसे भी जान लेते हैं। देखिए यहाँ पर सबसे पहले पॉइंट में मैंने बताया कि केंद्रीय सड़क परिवहन और राजगा-, राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने हाल ही में गाजियाबाद के डासना में भारत का पहला इंटेलिजेंट ट्रांसपोर्ट सिस्टम जो है ईस्टर्न पेरिफेरल एक्सप्रेसवे पर लॉन्च किया है। इसके साथ ही साथ जिसे ट्रैफिक को कम करने और यात्रियों की सुरक्षा बढ़ाने के लिए विकसित किया गया है। और नितिन गडकरी साहब को यहाँ पर आप इमेज से याद कर सकते हैं। इस तरीके से डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है मंत्रालय से कि केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्री कौन है वर्तमान में, तो आपके यहाँ पर नितिन गडकरी हैं, ये आपको याद रखना है। और इसके साथ ही साथ जो है यहाँ पर इंटेलिजेंट ट्रांसपोर्ट सिस्टम जो है हाल ही में किसने लॉन्च किया, तो यहाँ पर नितिन गडकरी महोदय जी ने लॉन्च किया है। तो बेसिकली इसका उद्देश्य क्या है कि ट्रैफिक को कम किया जाए और यात्रियों की सुरक्षा बढ़ाया जाए, उससे संबंधित जो है यहाँ पर इंटेलिजेंट ट्रांसपोर्ट सिस्टम को कहते हैं कि लॉन्च किया गया है किसके द्वारा, यहाँ पर सड़क एवं परिवहन मंत्री नितिन गडकरी के द्वारा। तो आशा करता हूँ डिटेल्स आपको क्लियर हो गए होंगे। आइए अगला करंट अफेयर देखते हैं। देखिए यहाँ पर अगले करंट अफेयर में पूछा जाएगा निम्न में से किस राज्य के मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल ने भारतीय बहुभाषी माइक्रो ब्लॉगिंग साइट कू का गुजराती, यहाँ पर एक गुजराती काट दीजिए, गुजराती संस्करण लॉन्च किया है। यहाँ पर इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है अगर आंसर पता है तो। देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर सी। यहाँ पर अभी हाल ही में जो है, अ, मुख्यमंत्री हैं आपके गुजरात के भूपेंद्र पटेल ने जो है भारतीय बहुभाषीय माइक्रो ब्लॉगिंग साइट कू, अ, गुजराती संस्करण लॉन्च किया है, ये आपको याद रखना है। देखिए यहाँ से कई सारे क्वेश्चन बन जाएंगे। वर्तमान में पूछ लिया जाएगा कि गुजरात के मुख्यमंत्री कौन है, भूपेंद्र पटेल। और अभी हाल ही में जो है भारतीय बहुभाषी माइक्रो ब्लॉगिंग साइट कू किसने लॉन्च किया है, वो आपका हो जाएगा मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल। और ये किस राज्य के हैं, तो गुजरात के मुख्यमंत्री, ये आपको याद रखना है। तो ये इतना आपको क्लियर हो गया। अब इस क्वेश्चन के जो इंपॉर्टेंट डिटेल्स है उसे भी जान लेते हैं। देखिए यहाँ पर सबसे पहले पॉइंट में मैंने बताया कि गुजरात के मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल ने भारतीय बहुभाषी माइक्रो ब्लॉगिंग साइट कू का गुजराती संस्करण लॉन्च किया है। इसके साथ साथ यह माइक्रो ब्लॉगिंग साइट कू लोगों को अपनी मातृभाषा का उपयोग करके सामग्री साझा करने और दूसरों के साथ जुड़ने में सक्षम बनाता है। तो बेसिकली ये किस प्रकार से ये जो एप्लीकेशन है आप देख सकते हैं यहाँ पर कू, वो लोगों की हेल्प करेगा। तो ये जो है माइक्रो ब्लॉगिंग साइट जो कू है, ये लोगों की अपनी मातृभाषा का उपयोग करके सामग्री साझा करने और दूसरों के साथ जुड़ने में लोगों को सक्षम बनाता है, ये आपको याद रखना है। तो आशा करता हूँ डिटेल्स क्लियर हो गया होगा। आइए अगला करंट अफेयर देखते हैं। देखिए यहाँ पर अगले करंट अफेयर में पूछा जा रहा है कि भारतीय मूल के किस शख्सियत को South African of the years चुना गया है। तो अब देखिए बहुत सारे ऐसे भारतीय हैं जो दूसरे देशों में जाके बहुत ही बेहतरीन काम करते हैं और उस काम के बदले में उनको सम्मानित भी किया जाता है, पुरस्कृत भी किया जाता है। ये आप सभी न्यूज़पेपर्स में ज़रूर देखते हैं, डेली कुछ ना कुछ ऐसे अपडेट्स आपको देखने को मिलते होंगे। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका option number A, doctor Imtiaz Sooliman को जो है यहाँ पर South African of the years चुना गया है। ये भारतीय मूल के हैं, ये आपको याद रखना है। अब इस क्वेश्चन के जो इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं उसे आप आ, हम जान लेते हैं। देखिए यहाँ पर सबसे पहले पॉइंट में मैंने बताया कि भारतीय मूल के परोपकारी और आपदा राहत समूह गिफ्ट ऑफ द गिवर्स के संस्थापक डॉक्टर इम्तियाज सुलेमान ने डेली मावेरिक अखबार द्वारा संचालित दक्षिण अफ्रीकी वर्ष का पुरस्कार जीता है। तो बेसिकली इनका कार्य क्या है, एक परोपकारी हैं, दयालु व्यक्ति कह लीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा दूसरे लोगों की मदद करते हैं। तो यहाँ पर आपदा राहत समूह गिफ्ट ऑफ द गिवर्स के ये संस्थापक हैं और इनको जो है दक्षिण अफ्रीका, यहाँ पर दक्षिण अफ्रीकी ऑफ द ईयर्स का पुरस्कार जो है मिला है और इनकी इमेज है, ये भी आपको याद रखना है। देखिए नेक्स्ट पॉइंट में मैंने बताया कि सुलेमान को दक्षिण अफ्रीका का सर्वोच्च नागरिक सम्मान नेशनल ऑर्डर भी मिला है। यानी इससे पहले ये भी देखिए क्वेश्चन कई सारे यहाँ पर डिटेल से बन सकते हैं। अगर पूछ लिया जाए कि यहाँ पर डॉक्टर सुले जो इम्तियाज सुलेमानी है उनको दक्षिण अफ्रीका का सर्वोच्च पुरस्कार भी मिल चुका है, इस तरीके से क्वेश्चन बन जाएगा। तो नागरिक सम्मान होता है, नेशनल ऑर्डर मिला है। और अगले पॉइंट में मैंने बताया कि इससे पहले 2021 में उन्हें पश्चिम के प्रांत में जो है स्टेलन बॉस विश्वविद्यालय द्वारा सोशल जस्टिस चैंपियन नामित भी किया गया। तो काफ़ी क्वेश्चन यहाँ से डिटेल से बन सकते हैं, इसीलिए मैं कहता हूँ डिटेल्स को अच्छे से देखिए। एक क्वेश्चन नहीं, यहाँ करंट अफेयर के काफ़ी सारे क्वेश्चन कवर मैं कराता हूँ। अगर आप क्वेश्चन बनाना सीख जाएंगे तो आप अच्छे तरीके से एग्जाम में भी परफॉर्म करेंगे। तो आशा करता हूँ डिटेल्स यहाँ पर क्लियर हो गया होगा। आइए अगला करंट अफेयर देखते हैं। देखिए यहाँ पर अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है यहाँ पर करंट अफेयर के कि किस भारतीय को global environment and climate action award से सम्मानित किया गया है यहाँ पर। तो देखिए जैसे कि क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड काफ़ी प्रॉब्लम्स या इशू आपको देखने को मिल रहे हैं और इससे संबंधित डेली न्यूज़ आपको अगर आप न्यूज़पेपर पढ़ते हैं तो लास्ट में जो सेक्शन होता है आप न्यूज़पेपर का लास्ट में देश विदेश, तो उसमें जाकर देखेंगे तो ज़रूर क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड कुछ आर्टिकल्स आपको देखने को या लेख मिल जाएंगे। तो बेसिकली यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि किस भारतीय को global environment and climate action award से सम्मानित किया गया है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा विरल देसाई को जो है यहाँ पर सम्मानित किया गया है global environment and climate action award से। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो इसे आपको याद रखना है। अब इस क्वेश्चन के जो इंपॉर्टेंट डिटेल्स है उसे भी जानते हैं।
देखिए यहाँ पर सबसे पहले पॉइंट में मैंने बताया कि ग्रीन मैन के नाम से मशहूर सूरत के उद्योगपति विरल देसाई को दुबई में प्रतिष्ठित global environment and climate action citizen award से नवाजा गया है। तो बेसिकली इनको ग्रीन मैन के नाम से भी जाना जाता है और ये जो है मशहूर सूरत के एक उद्योगपति हैं विरल देसाई, ये भी आपको याद रखना है। और दुबई में प्रतिष्ठित global environment and climate action citizens award से जो है इनको सम्मानित किया गया या नवाजा गया है, ये आप इनकी इमेज देख सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट में मैंने बताया कि उन्हें दिसंबर 2021 में दुबई के अटलांटिस द पॉम में संस्कृति युवा संस्थान द्वारा भारत गौरव सम्मान से भी सम्मानित किया गया, तो ये भी अपने आप में इंपॉर्टेंट है। इसके साथ साथ यूके, यूएस सहित 11 देशों की 28 प्रमुख हस्तियों को सम्मानित किया गया है यहाँ पर, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और यहाँ से कई सारे क्वेश्चन बन सकते हैं आपके एग्जाम में। तो डिटेल को एक बार अच्छे से देख लीजिएगा और जो पीडीएफ मैं प्रोवाइड करता हूँ आपको करंट अफेयर की, उसको भी अच्छे से आप पढ़ लिया करें, यहाँ से क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएंगे आपके एग्जाम में। आइए अब अगला करंट अफेयर देखते हैं। देखिए यहाँ पर अगले करंट अफेयर में पूछा जा रहा है कि हाल ही में भारत के अंदर विजय हजारे ट्रॉफी को किस राज्य की टीम ने जीता है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि क्रिकेट से संबंधित काफ़ी क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलते हैं, चाहे आप कोई भी एग्जाम दे रहे हैं। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा आपका option number A, Himachal Pradesh ने जो है जी, जीता है आपका विजय हजारे ट्रॉफी हाल ही में 2021 में जो आपका हुआ है। और हिमाचल प्रदेश की राजधानी क्या है? शिमला है, ये भी आपको याद रखना है। अब इस क्वेश्चन के जो इंपॉर्टेंट डिटेल्स है उसे भी जान लेते हैं। देखिए यहाँ पर सबसे पहले पॉइंट में मैंने बताया कि हिमाचल प्रदेश ने 26 दिसंबर 2021 को राजस्थान के सवाई मानसिंह स्टेडियम में विजय हजारे ट्रॉफी के फाइनल में तमिलनाडु को हराया। अब देखिए यहाँ कई सारे क्वेश्चन अगर आप बनाना चाहोगे तो बन जाएगा आसानी से। हिमाचल प्रदेश ने जो है कब पूछ लिया जाएगा कि विजय हजारे ट्रॉफी जो है जीती है अभी हाल ही में 2021 में, तो 26 दिसंबर इस तरीके से आप राइट आंसर लगा सकते हैं। कहाँ पर हुआ? यहाँ पर राजस्थान में। किस स्टेडियम में? तो सवाई मानसिंह स्टेडियम में। किस टीम को हराया? तो तमिलनाडु को हराया। ये काफ़ी सारे क्वेश्चन बनाए जा सकते हैं। देखिए नेक्स्ट पॉइंट में मैंने बताया कि हिमाचल प्रदेश ने तमिलनाडु को 11 रन से हराया, इस तरीके से भी बन सकता है। और यह इसका पहला घरेलू खिताब है, यानी बेसिकली हिमाचल प्रदेश की टीम का ये पहला खिताब कह लीजिए है, जो भी बीसीसीआई के द्वारा टूर्नामेंट होते हैं क्रिकेट के। और यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट में मैंने बताया कि टीम वीजेडी यानी कि वी जयदेवन प्रणाली पद्धति से जीती है। तो देखिए अब ये क्या होता है, यह बारिश से बाधित सीमित ओवर के क्रिकेट मैचों में लक्ष्य स्कोर की गणना करने की एक विधि है। तो बेसिकली आप देखते हैं कि जब मैच होते हैं तो एक टीम पूरी जो है बैटिंग या बॉलिंग जो भी है कर लेती है, एक टीम का पूरा हो जाता है, फिर उसके बाद से दूसरी टीम जब बैटिंग करने आती है तो वहाँ पर कुछ ओवर खेलती है, उसके बाद से जो है बारिश होने लगती है। तो इस, इस स्थिति में जो है यहाँ पर ये जो है वीजेडी यानी कि विजय जयदेवन प्रणाली का इस्तेमाल किया गया और टीम परफॉर्म बढ़िया कर रही होती है तो उसको जीत घोषित कर दिया जाता है। तो यहाँ पर बेसिकली आपको याद रखना है कि विजय हजारे ट्रॉफी, ट्रॉफी जो है आपका 2021 किसने जीता है? तो हिमाचल प्रदेश ने जीता है। तो आशा करता हूँ डिटेल्स आपको क्लियर हो गए होंगे। आइए अगला करंट अफेयर यहाँ पर देखते हैं।
देखिए यहाँ पर अगले करंट अफेयर में पूछा जा रहा है कि हाल ही में किस नोबेल शांति पुरस्कार विजेता का निधन हो गया है। तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है आर्क बिशप डेसमंड टूटू का जो है हाल ही में अभी निधन हो गया और ये नोबेल शांति पुरस्कार जीत चुके हैं, इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नोबेल से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। नोबेल शांति पुरस्कार कोई व्यक्ति अगर जीता है और उसकी डेथ हो जाती है अभी हाल फिलहाल में और एग्जाम आपके लगे हुए हैं तो यहाँ से क्वेश्चन बन जाएंगे। नाम याद रखना है, आर्क बिशप डेसमंड टूटू जो है हाल ही में इनका निधन हो गया और ये नोबेल शांति पुरस्कार विजेता है। अब इस क्वेश्चन के जो इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं उसे भी जान लेते हैं। देखिए यहाँ पर सबसे पहले पॉइंट में मैंने क्या बताया कि दक्षिण अफ्रीका में रंग भेद को समाप्त करने में मदद करने वाले आर्क बिशप डेसमंड टूटू का जो है दिसंबर 2021 में निधन हो गया। तो बेसिकली आप देख सकते हैं कि ये आपके हैं कौन, आर्क बिशप डेसमंड टूटू, और इन्होंने किस कार मतलब किस प्रकार का कार्य किया जिसकी वजह से इनको नोबेल शांति पुरस्कार मिला। तो इन्होंने रंग भेद को समाप्त करने में, यानी कि आप देखते हैं ना काले गोरे का काफ़ी कुछ भेदभाव है, अगर इससे अगर आप हट जाते हैं तो आपको जातिगत भेदभाव दिख जाएंगे और उससे भी हट जाएंगे तो धर्म भेदभाव दिख जाएगा। तो मतलब किसी भी तरीके से आप बच नहीं पाओगे, कहीं ना कहीं आपको भेदभाव, अमीर गरीब, हर तरह के भेदभाव, जातिगत भेदभाव सब कुछ देखने को मिल जाएंगे आपके समाज में, और इसे शिक्षा से ही दूर किया जा सकता है। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को एजुकेटेड करना चाहिए और लोगों को भी शिक्षा पे ज़्यादा बल देना चाहिए। तो यहाँ पर आपको याद रखना है इसको। नेक्स्ट पॉइंट में मैंने बताया है कि वह 1948 से उन्नीस सौ इक्यानवे तक दक्षिण अफ्रीका में अश्वेत बहुमत के खिलाफ श्वेत अल्पसंख्यक सरकार द्वारा लागू नस्लीय अलगाव और भेदभाव की नीति को समाप्त करने के आंदोलन के पीछे प्रेरक शक्तियों में से एक थे, इसीलिए उनको नोबेल का शांति भी मिला था। नेक्स्ट पॉइंट में मैंने बताया कि इस संघर्ष में उनकी भूमिका के लिए उन्हें उन्नीस सौ चौरासी में नोबेल पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। अब देखिए कितना क्वेश्चन यहाँ से बनाया जा सकता है, इसीलिए डिटेल्स को आप अच्छे से यहाँ पर समझने का प्रयास किया करिए। अब देखिए आगे कुछ और करंट अफेयर के क्वेश्चन है जिसको मैंने वन लाइनर में लिखा है, क्योंकि जो कुछ भी महत्वपूर्ण होता है पर डे के हिसाब से मैं उसे कवर कराने का आपको प्रयास करता हूँ, तो उसे भी देख लेते हैं हम लोग। तो देखिए यहाँ पर कुछ करंट अफेयर के क्वेश्चन है जिसको मैंने वन लाइनर के रूप में मेंशन किया, तो इसे भी आपको याद कर लेना है। तो देखिए यहाँ पर मैंने पहले पॉइंट में बताया कि हाल ही में जो है ग्रैमी विजेता संगीतकार जेडी क्रो का निधन हो गया। अगर आपके एग्जाम में पूछ लिया जाए कि हाल ही में ग्रैमी विजेता संगीतकार का निधन हुआ वो कौन है, तो जेडी क्रो हैं। नेक्स्ट करंट अफेयर यहाँ पर है वन लाइनर का, हाल ही में नदियों के सम्मान के लिए गुजरात सरकार ने शुरू किया है नदी उत्सव, और इसे आप अभी गुजरात से संबंधित अभी एक करंट अफेयर मैंने ऊपर आपको कराया था, उसे भी आपको याद रखना है। और नेक्स्ट पॉइंट में मैंने बताया, मैंने बताया यहाँ पर कि हाल ही में रूसी अदालत ने लगाया गूगल और मेटा पर कुल 125 मिलियन डॉलर का जुर्माना, ये भी इंपॉर्टेंट है। ऐसे पूछ देगा कि 125 मिलियन डॉलर का जुर्माना अभी हाल ही में किस देश की अदालत ने लगाया, तो रूसी अदालत ने। देखिए नेक्स्ट पॉइंट में मैंने बताया कि हाल ही में चीन ने लॉन्च किया उच्च रेजोल्यूशन वाला कैमरा उपग्रह जिसका नाम है जियू यान वन ज़ीरो टू ई, तो चाइनीज़ में कुछ ऐसे ही नाम होते हैं, तो इसे भी आपको याद रखना है। अब उच्च रिजोल्यूशन का मतलब है कि अब ये सैटेलाइट ऊपर जाएगी, आपका वहाँ से अच्छे खासे पिक्चर्स जो है आप देख सकते हैं नीचे ज़मीन पे क्या कुछ चल रहा है। तो आने वाले फ्यूचर में और भी देख सकते हैं, अभी भी देखा जाता है, ऐसा नहीं कि आप देखते हैं सैटेलाइट मैप जब गूगल का आप देखेंगे तो वहाँ पे आपको घर का पैटर्न सब कुछ दिखाई देगा, लेकिन अगर यूरोपीय कंट्री में जाएंगे तो वहाँ पर गूगल मैप इस्तेमाल करेंगे तो और भी क्लोज दिखाई देगा आपको। तो काफ़ी कुछ बदलाव है। देखिए नेक्स्ट पॉइंट में मैंने बताया कि हाल ही में राजनाथ सिंह ने ब्रह्मोस विनिर्माण केंद्र की नींव रखी है और डीआरडीओ जो है इसकी स्थापना लखनऊ में कर रहा है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर कुछ करंट अफेयर के क्वेश्चन थे जिनको मैंने वन लाइनर में भी कवर कराया। तो इस तरीके से अगर आप देखोगे तो यहाँ पर मैंने पंद्रह करंट अफेयर के क्वेश्चन कराए और दस करंट अफेयर क्वेश्चन के मैंने डिटेल्स भी आपको बहुत ही अच्छे तरीके से बताया और पाँच करंट अफेयर जो है वन लाइनर में करा दिया, क्योंकि ये महत्वपूर्ण लग रहे थे और डायरेक्ट क्वेश्चन यहाँ से आपके एग्जाम में बन सकते थे। तो आशा करता हूं कि करंट अफेयर की ये वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी और सेशन आप सभी को अच्छा लगा होगा। और किसी भी क्वेश्चन को लेकर अगर आपको डाउट होता है, कुछ समझ में नहीं आता है, तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और इसके साथ ही साथ अगर कुछ फीडबैक है आपका वीडियो से रिलेटेड कि ये आपको कैसा लगा तो वो भी आप दे सकते हैं। और अच्छा लगे तो आप सभी से एक विनम्र निवेदन है, हम्बली रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप वीडियो को लाइक करें, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें बहुत सारा मोटिवेशन और अप्रिसिएशन मिलता है। हमें लगता है कि हम जो वर्क यहाँ पर कर रहे हैं वो आपके लिए हेल्पफुल है और आप लाइक यहाँ पर कर रहे हैं जिससे हमें अप्रिसिएशन या मोटिवेशन मिलता है इसी प्रकार के कार्य को करते रहने के लिए। और वीडियो को लाइक करने के बाद जो है अगर लगता है कि वीडियो इंपॉर्टेंट है, दूसरे लोगों को भी इससे फ़ायदा हो सकता है, तो आप इसे शेयर भी ज़रूर करें। शेयर करने से आपका कोई नुकसान नहीं होगा और ना लाइक करने से। देखिए आप देखते हैं बेकार की न्यूज़ और भी चीज़ें जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होती उनको लोग काफ़ी ज़्यादा शेयर करते हैं, लेकिन जो इंपॉर्टेंट चीज़ होती हैं जिनसे कुछ को किसी भी इंफॉर्मेशन को कोई भी इंफॉर्मेशन आपको मिल जाता है तो वो चीज़ें कम शेयर होती हैं क्योंकि उसमें कोई मसाला नहीं होता इस तरीके से, तो वो काम की चीज़ें होती हैं। तो आप अगर लगता है कि तो लगता है कि यहाँ पर इंपॉर्टेंट है तो आप ज़रूर शेयर किया करें। और इसके साथ ही साथ चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और उसके बगल में जो बेल आइकन का बटन होता है उसको आप प्रेस कर लें ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो की नोटिफिकेशन को पाने के लिए। तो आशा करता हूं दोस्तों ये वीडियो का सेशन सच में आप सभी को पसंद आया होगा। फीडबैक जरूर आप दिया करें कमेंट बॉक्स में कि अच्छा है या नहीं है। आपको अच्छा नहीं लगे तो भी फीडबैक दीजिए, ऐसा नहीं है कि आपको पॉजिटिव ही कमेंट देना है, आप अपने एक्सपीरियंस या अनुभव पर ही जो है कमेंट क्या करें। और तो बस आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।